नमस्कार दोस्तों यदि आप राजस्तान बोर्ड अजमेर कक्षा दस्वीं, बार्वीं, आठ्वीं, पांच्वीं के विद्धारती हैं तो दोस्तों देनिक बासकर रखबार में आपके लिए बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है परदेश के 20.58 लाग स्टूडेंट्स को बोर्ड परिक्षाओं के 6 पेपरों के लिए अभी और करना पड़ेगा इंतजार तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि कोरोना वाइरस का परभाव यदि लंबे समय तक रहा तो कक्षा दस्वी, आठ्वी, बार्वी, पांच्वी के जो बचेवे पेपर हैं इनको करवाने में बोर्ड अधिक समय लेगा और आपको अभी और भी इंजार करना पड़ सकता है पहले तो माधिमिक शिक्षा बोर्ड राजस्तान अजमेर कभी भी आपकी परिक्षाएं नहीं करा सकता तो दोस्तों आपको पता होगा कि श्रीमान यहाँ पे अशो गेलोत जी ने 31 मारत तक क्या किया गया था लोकडाउन किया था लेकिन यहाँ पे श्रीमान नरेंदर मोदी जी ने 21 दिन के लिए 14 अपरेल तक लोकडाउन कर दिया है तो पहले बोर्ड के रहा था कि हम 31 मारत के बाद हम नया यहाँ पे टाइम टेबल जारी कर देंगे लेकिन जैसे श्रीमान नरेंदर मोदी ने 14 अपरेल तक लोकडाउन किया अब यह स्तिती साफ नहीं हो पाई है कि नया टाइम टेबल कब जारी होगा यही बात आपके सामने यहीं लिखी भी है कि बोर्ड अभी तेज कर पाया है कि हम टाइम टेबल क्या रखेंगे वो आपके बाद में 14 अपरेल के बाद में बताता लेगा जैसे कि आपको मैंने again की वीडियो बताया था कि DP जारोली बोर्ड अ緩े उन्होंने बताया था कि 14 अपरेल से 2 या 3 निर पहले हम बता देंगे कि board का नया time table क्या होगा और उन्होंने संभावित तारिक ये बताए कि कि 10 विंग की प्रिक्षा हैं और 8 विंग की प्रिक्षा हैं वो आपके 16 अप्रेल से start होगी आपको मैंने कल भी बताया था कि जो DP जारोली board के अदेख से उन्होंने कल भी बताया था न्यूजपेपर के अंदर कि 10 विंग और 8 विंग की प्रिक्षा हैं 16 अप्रेल से start होगी और आपके पास में जो बार्वी की प्रिक्षा हैं वो आपके पास में 20 अप्रेल यहां पे सौम वार से start होगी उन्होंने बताया था कल आपको जो न्यूजपेपर में कल लेके ऐसा उसमें बताया था और जो पांचवी की प्रिक्षा हैं वो आपके एक मैई से प्राडाम्ब होगी आगे लिखावाया इसी न्यूस पेपर की आज की कटिंग के अंदर राजस्तान बोर्ड की प्रिक्षा में दस्वी और बार्वी में इस बार कुल 20,58,169 प्रिक्षारती पंजी कर्च किये गए हैं इनमें सबसे अधिक पांचवी कख्षा के 11,35,747 बच्चे हैं बार्वी कलास में प्रदेश के 8,66,214 विदारती प्रिक्षा में बेटे हैं बोर्ड की दस्वी कख्षा की प्रिक्षाएं 12 मार्च से शुरू हुई थी और 24 मार्च को पूरी होने वाली थी जबकि कफचा बारविंग की प्रिक्षाएं पांच मार्च से शुरू होई थी और तीन अपरेल को पूरी होने वाली थी परदेश में सीम अशोग गेलोद द्वारा कोरोना संकर्मन को देखते हुए परदेश बर में धारा 144 लागू करने की गोसना के बाद बोर्ड ने 6 रही प्रिक्षाओं को स्तागित कर दिया आपको मैंने पहले ही बताया था कि 31 मार्क के बाद में बोर्ड प्रिक्षा बोर्ड नेया टाइम टेबल जारी करेगा ये ते किया गया था लेकिन जैसे ही श्रीवार नरेदर मोदी ने 14 अपरेल तक लोग डाउन किया उसके बाद में बोर्ड ने कुछ भी नहीं कहा है अभी तक और ये कहा है शिरब कि 14 अपरेल से 2 या 3 निन बिले आपका टाइम टेबल जारी कर दिया जाएगा और 10 विंग की जो संभावी तीती बताई है वो आपके 16 अपरेल और 8 वींग की भी 16 अपरेल और 12 वींग की आपके पास में 20 अपरेल और जो 5 वींग प्रिक्षा है वो आपके पास मतहिए 1 मई तो दोस्तों आगे लिखावा है बोर्ड अध्यक्स डॉक्टर धरंपाल ने उस समय कहा था कि अगरीम आदेशों तक प्रिक्षाएं स्तागित रहेंगी मानना जा रहा है कि 31 मारत तक बोर्ड प्रिक्षाएं भी स्तागित रहेंगी इसके बाद नया प्रिक्षा कारेकरम जान जीत हो सकेंगी यदि पीम की गोशना के अनुसार भी बात करें तो 15 अपरेल तक बोर्ड की प्रिक्षाएं पुना होना संभव नहीं लग रहा है इदर बोर्ड के कांकाज भी ठप है यानि कि जो 15 अपरेल मैंने आपको कहा था 15 अपरेल से पहले पहले बोर्ड अपनी प्र कक्षा दस्वी और आठवी दोनों सामिले असके अंदर और बारवी है उसकी जो परिक्षा है वो आपके पास में 20 अपरेलज से शिटार्ट होगी और आपकी बास में जो तक अप्रिक्षाaya पांच्वी है उसकी एक मैं से श्टार्ट होगी ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये कि अधिक्स डिपी जारोली खुद के रहे हैं मैंने आको कल न्यूज पेपर में दिखाया था और आज न्यूज पेपर में ये बात की जा रही है कि 15 अपरेल से पहले पहले प्रिक्षाइं स्टार्ट नहीं होगी और उन्होंने 16 अपरेल का बदाया था आई बासमझ में आग बोर्ड के प्रिक्षारतियों को घर में रहे कर ये 6 रहे पेपरों के अधियन की सला दी जाती है यानि कि आपको अब ये जो 15 से 16 दिन मिले हैं इसको आपको वेश्ट नहीं करने हैं जाया नहीं करने हैं खराब नहीं करने हैं आप कर्पया जो आपके बचे वेपर रहे रह 16 अप्रेल से कक्षा 10 और 8 विंग की प्रिक्षाएं होगी 20 अप्रेल से आपके 12 विंग की प्रिक्षाएं और आपके पास में एक मही से आपके कक्षा 5 विंग की प्रिक्षाएं और बोर्ड ने ये बताया है कि 8 विंग की अस्थागित नहीं होगी प्रिक्षाएं इनकी प्र आगे लिखावा है वरिष्ट उपाज्याय प्रवेशी का और व्यवैसिक प्रिक्षा की बच्चे भी इंतजार में देखो आप दस्मी और बार्वी में पढ़ते हो दस्मी और बार्वी के अतरिक्त वरिष्ट उपाज्याय प्रवेशी का और व्यवैसिक प्रिक्षा की बच यहां पर राजस्तान बोर्ड अजमेर है उसकी यह बिल्डिंग का फोटो है देख सकते हैं यह जो रिपोर्ट ले गई है यह देनिक भासकर दोरा ले गई है अजमेर के अंदर तो दोस्तों यह आपको यह न्यूस पसंद आई तो अपने दोस्त हैं कक्षा में पढ़ते हैं आपको यह न्यूस बेजिए शेर कीजिए इस वीडियो को तो दोस्तों नेक्स वीडियो मिलते हैं तब तक लिए जय हिन जय भरत वेसे दोस्तों आपको राजस्तान बोर्ड कक्षा दस्वी बारवी का नया टाइम टेबल आपको आरकेला डोट इन पर मिल जाएगा जैसे क यह आप देख सकते हैं तो दोस्तों इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी